Hi guys, this is TULESHWAR SAHU और आज हम देख रहे हैं स्टूडेंट CSIR NET दिसंबर 2019 के क्वेश्चन आईडी 1879801808। ये पार्ट सी का क्वेश्चन है स्टूडेंट। और इस क्वेश्चन में देखिए बोलता है f such that 0 1 2 raised to the power 2 tends to real line r be a function defined by f of x y is equals to x y upon में x square plus y square if uh, either x not equals to 0 or y not equals to 0 and if f of x y is equals to 0, if x is equals to 0 and y is equals to 0, then which of the following statement are true। तो यहाँ ध्यान रखना है ट्रू पूछा गया है, ठीक है। दूसरी चीज बोलता है कि प-, हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट कहता है f is continuous at 800, f is bounded a, uh, bounded function and then 0 1, uh, inter-, integration of 0 to 1 and 0 to 1 f of x y dx dy exist and then f is continuous at 1 0। तो इस टाइप से हमारे पास फंक्शन है, है ना। तो इसमें हमको ये ध्यान रखना है कि ये जो फंक्शन है वो कंटिन्यूअस कहाँ कहाँ पे है या नहीं, वो मेन चेक करना है, ठीक है। तो देखिए ध्यान देते हैं हम लोग, हमारे पास जो फंक्शन है वो x not equal to 0 और y not equal to 0 given है। तो आप क्या करिएगा, सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं यदि ये फंक्शन जो है x not equal to 0 और y not equal to 0 और यहाँ पे वैल्यू ऑफ द फंक्शन की बात करें तो x is equal to 0 और y is equal to 0 है। तो इससे हम ये समझ में आता है कि यदि हम फंक्शन की सिंपल हम कोई भी फंक्शन की कंटिन्यूटी आप चेक करते थे तो आप क्या करते हैं, लिमिट ऑफ यहाँ पे लिखते थे एक्स वाई, है ना, अ, x y tends to a b, f of x y is equal to f of a b, ऐसा लिखते थे। तो आपको यही ध्यान रखना है कि ये जो ए बी है ना वो क्या है, ए बी कौन है, ए बी जो है वो जीरो, ए का वैल्यू जीरो है और बी का वैल्यू भी जीरो है। तो यहाँ से हम ये समझ में आ रहा है कि ए का पॉइंट जीरो है और बी का पॉइंट भी जीरो है, मतलब हमको फंक्शन को केवल जीरो जीरो पॉइंट पे चेक करना है। कहाँ पे चेक करना है, केवल जीरो जीरो पॉइंट पे चेक करना है, मतलब हमको यहाँ पे चेक करना है कंटिन्यूअस है या नहीं। तो हम लोग ये बोल सकते हैं वन जीरो पॉइंट पे ये कंटिन्यूअस है, क्योंकि इसमें चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास value of the function zero zero पे दिया है और जीरो जीरो पे ही हमको डिफाइन है या नहीं वो चेक करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसके अकॉर्डिंग ये पहला, आह, ये फोर्थ ऑप्शन ट्रू है, ठीक है। अब आइए देखते हैं integration 0 to 1 and 0 to 1 f of x x y d x d y इसके बारे में। तो हमारे पास देख लीजिए ये फंक्शन हमारे पास है एफ एक्स वाई जो है एक्स वाई और x square plus y square है, इसका इंटीग्रेशन हम आसानी से कर सकते हैं। तो ये इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये जो, अ, फंक्शन है वो ऑलवेज क्या है, इसका जो एग्जिस्ट होगा, ये जो फंक्शन है वो ऑलवेज एग्जिस्ट होगा। यहाँ पे इंटीग्रेशन करके देख लीजिएगा, आ, हमेशा ये एग्जिस्ट मिलेगा, कोई ना कोई फाइनाइट वैल्यू मिलेगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं आपका थर्ड सेकंड ऑप्शन पे और फर्स्ट ऑप्शन में। तो आपको इसमें फर्स्ट और सेकंड में आपको ये करना है कि x का वैल्यू r cos theta लेना है, y का वैल्यू r sin theta लेना है, और हमारे पास जो f ऑफ एक्स वाई है उसको हमको f ऑफ आर थीटा में चेंज करना है, ठीक है। तो जब हम चेंज करेंगे तो ध्यान दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूँ तो ये जो वैल्यू पुट करूँगा ना, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे आएगा r cos theta r sine theta upon में r square cos square theta और r square sine square theta ये मिलेगा, ठीक है। अब, अब आपको क्या करना है, ऊपर का देखो आर स्क्वायर को आप बाहर निकाल लीजिए, एफ आर थीटा का जो वैल्यू है वो आपको मिल जाएगा क्या, आर स्क्वायर बाहर कॉस थीटा साइन थीटा ये मिलेगा, और नीचे में आर स्क्वायर बाहर cos square theta plus sine square theta मिलेगा। तो इसकी तो जो वैल्यू है वो वन हो जाएगी और ये दोनों कट जाएगा और ये हमारे पास कॉस थीटा साइन थीटा आएगा। तो ये क्या हुआ, थीटा पे डिपेंड है, है ना, तो depends on theta, depends on theta, R पे डिपेंडेंट नहीं है। और जब हम लिमिट क्या करते हैं, लिमिट पुट करते हैं कि limit x y tends to zero zero f of x y ऐसा करें तो उसको हमको क्या करना पड़ता है कि limit r tends to zero, r tends to zero f r theta लिखना होता है। तो आप देख लीजिए एफ आर थीटा हमारे पास क्या चीज है, limit r tends to zero cos theta sine theta है, जो कि, अ, आर पे डिपेंडेंट नहीं है। इसका मतलब ये आपको क्या मिलेगा, कॉस थीटा और साइन थीटा ही मिलेगा। और यदि हम यहाँ पे कॉस थीटा और साइन थीटा मिल रहा है तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि, अ, थीटा पे डिपेंडेंट है, और थीटा पे डिपेंडेंट है तो इसका मतलब हुआ कि f is not continuous, f is not continuous, ठीक है। अब हम चेक करते हैं एफ इज नॉट कंटिन्यूअस, ये हमको मिला। अब आगे चेक करते हैं हम लोग कि, अ, बॉन्डेड है कि नहीं। तो बॉन्डेड के लिए हम क्या करते हैं, एफ मॉड लगा देते हैं इस पे। अब इस पे मॉड लगाने का मतलब हुआ कि एफ आर थीटा पे हम मॉड लगा दें, तो इस पे मॉड लगाते हैं तो हमको मिलेगा कॉस थीटा साइन थीटा का मॉड। तो इस पे आप क्या करिए, दो का मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर में और नीचे में। तो आप लिखिएगे, लिखेंगे टू को two sine theta cos theta upon two लिखेंगे। और ये जो वैल्यू है आप इसको एक बार और साइन टू थीटा में चेंज कर सकते हैं अपॉन टू। अब हम सभी जानते हैं साइन थीटा का जो मॉडुलस वैल्यू होता है वो लेस देन आर इक्वल होता है वन से। इसका मतलब यहाँ पे मैं इसके वैल्यू में वन रखूंगा और अपॉन में यहाँ टू है तो वो टू रखूंगा। तो ये किसी ना किसी के से बॉन्डेड हो गया, इसका मतलब हमारे पास एफ इज बॉन्डेड। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे और हमारा इसमें, इस क्वेश्चन में तीन ऑप्शन सही होते हैं, चौथा, तीसरा और दूसरा, और पहला ऑप्शन इनकरेक्ट होता है। तो थैंक यू स्टूडेंट।